नमस्कार दोस्तों मैं सुधीर चौधरी फोन पर कैसे सीखे एक्सल मैं आज लेके आया हूँ करण्ट टाइम के लिए हम क्या करते हैं करण्ट टाइम के लिए मैंने एक सीड बनाई हूई इसमें करण्ट टाइम दिखा रहा है तो 17, और ये, इसमें कौनसा फंक्शन use होता है, अभी हमें बताया था कि NOW फंक्शन हमें date और time दोनों देता है, TODAY फंक्शन हमें date देता है, तो हम दोनों का difference ले लेते हैं, current time के लिए, क्या कड़ते हैं कि NOW-today, और ये इस type से हमें देता है, current time, करन टाइम के लिए कोई separate formula नहीं है हमें दोनों का difference लेना पड़ता है आओ इसे जाने यहां से हम now function ले रहे हैं now यह हमने now function लिया यहां से हमने now और now function लिया तो now ने हमें time और date दोनों दिया है और यहां हमने today function लिया है today ने date दिया है अब हम इन दोनों का difference लगाते हैं यहांने कि यहां से हम आते हैं now now minus today today तो दोनों का difference यह हमें दे रहा है यहां इसका एक क्या रहा है यह number में आ रहा है तो इसे हमें format करना पड़ेगा format में वही process है format number में जाएंगे फिर हम time में जाएंगे time में जाने के बाद हमें जो format चाहिए वो ले लेते हैं क्योंकि यह इस type से हमने यह लिया है दिखा दिया है तो यह क्या दे रहा था यह पहले इसका एक हमें क्या दे रहा था यह proper date time ना दे के उसका एक serial number दे रहा था जो serial number excel समझता है serial number को हमें change गरना होता है कोई से भी format में जो हम पसंद करते हों इस तरीके से हमें current time मिल जाता है thank you यदि आपको मेरे वीडियो पसंद आईए तो please like and share my video and subscribe my channel success with Sudhir Kumar thank you for watching my video